नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने हाल ही में बड़ा फैसला लिया, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस यानी बीएसएफ की ताकत को बढ़ाया गया। सीमावर्ती जो क्षेत्र हैं, जो राज्य हैं, पश्चिम बंगाल, पंजाब और असम, वहां दरअसल बीएसएफ का दायरा 50 किलोमीटर तक बढ़ा दिया गया और उन्हें एक नई ताकत मिल गई। लेकिन Mamata Banerjee और पूरी TMC सरकार बीएसएफ की इस बढ़ती ताकत से कितनी ज्यादा बौखलाई हुई है, ये उनके बयानों में साफ तौर पर दिखाई दे रहा है। आपको बता दें, पश्चिम बंगाल की विधानसभा में दरअसल बीएसएफ के अधिकार क्षेत्र को बढ़ाने को लेकर केंद्र सरकार के खिलाफ पश्चिम बंगाल विधानसभा में एक प्रस्ताव भी TMC की ओर से पारित किया गया और उसी दौरान TMC के एक विधायक Udayan Guha ने एक ऐसा शर्मनाक बयान दिया है जिसकी सिर्फ निंदा ही हो सकती है। उन्होंने कहा है कि दरअसल जब महिलाएं सीमा पार करती हैं तो उन्हें बीएसएफ के जवान छेड़ते हैं, उन्हें गलत तरीके से छूते हैं। ये उनकी तरफ से बयान दिया गया है। बेहद शर्मनाक ये बयान है। इतना ही नहीं, उन्होंने ये भी कहा है कि भारत मां की जय के नारे लगाते हैं, ये बोलते हैं, लेकिन देशभक्त ये नहीं हो सकते हैं क्योंकि महिलाओं के साथ ये छेड़खानी करते हैं। तो इस तरीके से देश के जवानों का अपमान करने से TMC कभी नहीं चुकी है। जब केंद्रीय गृह मंत्रालय की ओर से ये बड़ा फैसला लिया गया है, जब बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस की ताकत बढ़ाई गई है ताकि पाकिस्तान और बांग्लादेश के रास्ते जो हिंदुस्तान में ये तस्कर घुस रहे हैं, ड्रग तस्करी बढ़ रही है, गौ तस्करी बढ़ रही है और जिस तरीके से तमाम ये हथियार हैं लगातार सीमा पार से आ रहे हैं, इन तमाम चीजों पर लगाम लगाने के लिए ही ये बड़ा फैसला केंद्र सरकार की ओर से लिया गया था। लेकिन Mamata Banerjee लगातार इस पूरे फैसले से बौखलाई हुई थी और Mamata Banerjee समेत आपको बताते हैं जो उनकी पार्टी के नेता हैं, फिर चाहे वो पार्थ चटर्जी हों या फिर अब Udayan Guha हों, जिनका ये बयान सामने आया है, जिन्होंने बीएसएफ के जवानों का अपमान किया है और न सिर्फ बीएसएफ के जवानों का अपमान किया है बल्कि देश के हर एक उस जवान का अपमान किया है जो देश के लिए सरहद पर जंग लड़ता है, जो देश की सीमा पर चौबीसों घंटे बैठा रहता है, उन तमाम जवानों का अपमान ये Mamata Banerjee के जो लोग हैं, जो पार्टी के नेता हैं, ये लगातार कर रहे हैं। और ये पहला मौका नहीं है, बल्कि इससे पहले भी पश्चिम बंगाल में जो हिंसा हुई है, पश्चिम बंगाल में विधानसभा चुनाव के दौरान भी जिस तरीके से सीआरपीएफ को निशाना बनाया गया, उस दौरान भी सीआरपीएफ का अपमान करने से Mamata Banerjee नहीं चूकी है। तो केंद्रीय सुरक्षा बलों से लेकर जिस तरीके से पैरामिलिट्री फोर्सेस का अपमान Mamata Banerjee कर रही हैं।
उससे ये साफ जाहिर होता है कि किस तरीके से TMC के चाहती है कि ये तस्करी ऐसे ही चलती रहे, गौ तस्कर ऐसे ही बांग्लादेश से कोलकाता के रास्ते हिंदुस्तान में एंट्री करते रहें और इस तरह से ही हथियारों की जो लगातार तस्करी हो रही है वो चलती रहे। और यही वजह है कि इस तरीके की बयानबाजी Mamata Banerjee और उनके नेता कर रहे हैं। जहां आपको बता दें, केंद्र सरकार के इस फैसले को लेकर Mamata Banerjee की ओर से ये कहा गया कि ये देश के संघीय ढांचे पर हमला है। बाकायदा उन्होंने प्रधानमंत्री Narendra Modi को इस सिलसिले में एक चिट्ठी भी लिखी थी। लेकिन वहीं पार्थ चटर्जी जो कि संसदीय कार्य मंत्री हैं ममता सरकार में, उनकी तरफ से कहा गया कि राज्य सरकार द्वारा लाया गया ये प्रस्ताव बताएगा कि किस तरह से केंद्र सरकार देश के संघीय व्यवस्था को नष्ट करने की कोशिश कर रही है। बंगाल पुलिस की ताकत को कम किया जा रहा है, राज्य सरकार की ताकत को कम किया जा रहा है कि तमाम बड़े आरोप हैं जो लगाए गए हैं। लेकिन देश की सुरक्षा सर्वोपरि है और देश की सुरक्षा के लिए हमारे जवान 24 घंटे सीमा पर खड़े रहते हैं, सीमा पर डटे रहते हैं। लेकिन उनका अपमान किस तरीके से हो रहा है ये TMC के नेताओं के बयान साफ तौर पर बता रहे हैं। और न सिर्फ TMC बल्कि तमाम वामपंथी दल और Congress पार्टी भी वक्त वक्त पर देश के जवानों का अपमान करती रही है। सिर्फ राजनीति के लिए, इस घटिया राजनीति के लिए लगातार Congress पार्टी और TMC ने देश के जवानों का अपमान किया है। फिर चाहे वो पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव के दौरान की बात हो या फिर अब जिस तरीके से ये बयान दिया गया है कि बॉर्डर पार जब महिलाएं करती हैं तो वहां महिलाओं के साथ बीएसएफ के जवान छेड़खानी करते हैं, मुंह पर भारत माता की जय होती है, लेकिन ये खोखले हैं। इस तरीके के बयान कितने शर्मनाक हैं, इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि Mamata Banerjee के ये नेता हैं, ये विधायक हैं दिनहाटा से। तो फिलहाल आपको बता दें, केंद्रीय गृह मंत्रालय ने दरअसल अक्टूबर में ये बड़ा फैसला लिया था, जहां अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं जो हैं वहां बीएसएफ की जो तैनाती थी पश्चिम बंगाल, पंजाब और असम में वो 15 किलोमीटर तक थी, लेकिन उस दायरे को बढ़ाकर 50 किलोमीटर कर दिया गया, यानी सुरक्षा सीमा पर कड़ी कर दी गई, क्योंकि लगातार ये देखने को मिल रहा था कि पश्चिम बंगाल और पंजाब के हालात जो हैं वो बेहद तनावपूर्ण बने हुए थे। जिस तरीके से पंजाब में पाकिस्तान की ओर से और साथ ही पश्चिम बंगाल में बांग्लादेश के रास्ते जो है वो तस्करी हो रही थी। यही वजह है कि सरकार को ये फैसला लेना पड़ा। लेकिन इन दोनों ही राज्यों की सरकारों ने केंद्र सरकार के इस फैसले पर सवाल खड़े किए, जहां एक तरफ पंजाब में Congress पार्टी की सरकार है, चरणजीत सिंह चन्नी वहां मुख्यमंत्री हैं। उन्होंने कहा कि पंजाब पुलिस की जो ताकत है उसे कम किया गया है, जो राज्य सरकार है उसके जो अधिकार हैं उसे छीन लिए गए हैं। ये तमाम बड़े आरोप थे जो लगाए गए, लेकिन Congress पार्टी से अलग हुए कैप्टन अमरिंदर सिंह की ओर से ये लगातार चिंता जाहिर की जा रही थी कि पंजाब में लगातार बॉर्डर पर जो इस तरीके की गतिविधियां हैं वो बढ़ रही हैं, सीमा पार से हथियार आ रहे हैं, ड्रोन के जरिए वहां लगातार ड्रग तस्करी बढ़ रही है। ये तमाम बड़ी बातें प्रधानमंत्री Narendra Modi और केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah से जब कैप्टन अमरिंदर सिंह ने मुलाकात की तो कही गई और उसके बाद ही ये बड़ा कदम केंद्रीय गृह मंत्रालय ने उठाया, जहां देश की एक सबसे अहम पैरामिलिट्री फोर्सेस बीएसएफ की ये ताकत उन्हें दी गई कि अगर सीमा पार से अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं पर कोई भी ड्रग तस्करी करता है, अगर इस तरीके की गतिविधियां पाई जाती हैं तो उनकी गिरफ्तारी भी बीएसएफ का हक है और साथ ही उन पर कार्रवाई भी बीएसएफ कर सकती है। और लगातार इस कड़ी में Border Security Force के जो जवान हैं वो मुस्तैद हैं और कार्रवाई हो रही है। आपको बता दें, जहां हाल ही में पंजाब के फिरोजपुर में दरअसल आठ संदिग्ध जो पैकेट थे हेरोइन के वो जब्त किए गए थे। बीएसएफ ने ही ये बड़ी कार्रवाई की थी। तो वहीं पश्चिम बंगाल में हाल ही में बीएसएफ ने दो बांग्लादेशी जो गौ तस्कर थे उन्हें ढेर किया है। तो कार्रवाई लगातार Border Security Force कर रही हैं, लेकिन Mamata Banerjee सिर्फ इसलिए ही डरी हुई हैं चूंकि Mamata Banerjee जिस तस्करी के जरिए अपनी रोजी रोटी चला रही हैं, जिस तस्करी के जरिए ये तमाम चीजें हो रही हैं, वोट बैंक बटोरा जा रहा है, रोहिंग्या और घुसपैठियों को बसाने का काम हो रहा है, उन पर शिकंजा कस रहा है और Mamata Banerjee का डर यही है और यही वजह है कि इस तरीके से बीएसएफ हो, सीआरपीएफ हो, उनके जवानों पर ये झूठे आरोप लगाए जा रहे हैं। हालांकि हंगामा भी पश्चिम बंगाल की विधानसभा में इस पूरे बयान को लेकर खूब हुआ, जहां TMC के जो ये विधायक थे Udayan Guha, जो कि दिनहाटा से विधायक हैं, उनके इस पूरे बयान को लेकर बेहद हंगामा जो है वो पश्चिम बंगाल की विधानसभा में देखने को मिला। विधानसभा से उन्हें बाहर निकाला जाए, ये भी मांग लगातार की जा रही है। देश के जवानों का अपमान किया है, माफी देश से मांगे, माफी उन जवानों से मांगे जिनका अपमान किया गया है, जिन पर ये इस तरीके के आरोप लगाए गए हैं। तो क्या Mamata Banerjee इस पर जवाब देंगी, जो लगातार ये कह रही हैं कि केंद्र सरकार ने ये फैसला लेकर देश के संघीय ढांचे पर हमला किया है, राज्य सरकार की जो अधिकार है उन्हें खत्म किया जा रहा है, पश्चिम बंगाल पुलिस की ताकत को घटाया जा रहा है, तमाम आरोप हैं जो उन पर लगाए जा रहे हैं। और इसके खिलाफ अब पश्चिम बंगाल विधानसभा में एक प्रस्ताव भी पारित किया गया है। हालांकि आपको यह भी बता दें कि खबर ये भी है कि पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री राजधानी दिल्ली में प्रधानमंत्री Narendra Modi से मुलाकात कर सकती है और इस सिलसिले में बात भी हो सकती है कि बीएसएफ का ये दायरा बढ़ाया गया है। लेकिन पश्चिम बंगाल और पंजाब सरकार को ही आखिर इतनी परेशानी क्यों है? आपको बता दें, असम में भी सरकार ने यह फैसला लिया है। असम में भी 50 किलोमीटर तक Border Security Force की ताकत को बढ़ाया गया है, लेकिन वहां हिमंता बिस्व शर्मा की सरकार है, जिनकी तरफ से बार-बार दो टूक ये कहा गया है कि जो घुसपैठिए हैं उन्हें वो बाहर का रास्ता दिखाएंगे और जिस तरीके से वहां लगातार तस्करी हो रही है उस पर भी शिकंजा हिमंता बिस्व शर्मा की सरकार कस रही है। तो कुल मिलाकर Mamata Banerjee का डर उनके नेताओं के बयानों में साफ तौर पर दिखाई दे रहा है, लेकिन जो आरोप लगाए गए हैं उसके लिए देश से और देश के जवानों से माफी मांगे Mamata Banerjee के विधायक, ये मांग लगातार हो रही है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें Comment बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।